टमाटर के दाम सुनकर लोगों को पसीना निकलने के साथ उनके चेहरे लाल हो जा रहे हैं वरनसी में 120 रुपे किलो से लेकर 180 रुपे किलो तक टमाटर विक रहा है ऐसे में एक सबजी दुकंदार ने टमाटर की सुरच्छा के लिए बाउंसर लगा कर सबजी बेचना शुरू किया है दुकंदार का कहना है कि टमाटर इतना महगा है कि लोग दाम सुनकर ही भड़क जा रहे है कई जगों से ऐसी घटना की सूचना मिल रही है कि अगर कोई 10 या 5 रुपे का टमाटर दुकंदार से मांग रहा है तो ना देने पर वा गालिक लोज और मार पीट कर ले रहे है ऐसी स्थिती से बचने के लिए मैंने अपनी दुकान पर बाउंसर लगा कर टमाटर बेचने का काम किया है टमाटर के चोरी और लूट होने के डर से दुकान पर बाउंसर लगाय जाने की खबर सुन लोग अचंबित है जहां एक तरप टमाटर की महगाई को लेकर तमाम जगहों पर भिरोध हो रहा है तो वहीं धर्म नगरी कासी में एक दुकांदार ने अपनी दुकान पर बाउंसर लगा कर टमाटर मेच रहा है दुकान मालिक का कहना है कि तमाम जगहों से सूचना आ रही है कि टमाटर चोरी का और टमाटर को लूट का इन ही कारणों से भारी मात्रा में मेरे पास टमाटर होने के कारण बाउंसर लगाया है बाउंसर लगाकर टमाटर बेज रहे दुखंदार को देखने वालों की फूर लग गई है आपको बता दें कि कासी में समाजवादी पार्टी के एक समर्थक ने कुछ देर के लिए टमाटर विक्रेता बनकर टमाटर की रखवाली के लिए बाउंसर लगा कर महेंगाई क्या गिरूद किया यहाखवर अखलेस यादों तक कहुची और उन्होंने टूइट करते हुए सरकार को आणे हाथु लिया और टूइटर पर लिखा कि भाजपा टमाटर को जेट प्रस सुरच्छा दे अखलेस यादों के टूइट करते ही कमेंट का दोर चल पड़ा देखी पूरी रिपोर्ट टमाटर की महंगाईए आप देख रहे हैं आप लोगों पता चल रहा होगा टमाटर के लिए मार पीट, लूट मारा पीटा जा रहा है कई जगह गटना हुई है हमने टमाटर महंगाया था इसलिए यहाँ पे बांध बिवाद न हो इसलिए हमने बांसर लगा रखे हैं सुनने में कई जगा आ रहा है कि 10 उरुप पांच उपाय का टमाटर मांग रहा है, आदमी नहीं दे पा रहा है, रेट बता रहा है, तो वो मार पीट रहा है, अभी कई घटनाय ऐसी हुई है, यहाँ पे नहों अपने भाई परिवार लोग हो, इसलिए हम खुद यहाँ पे ख खबर.com विश्वास्वही रवतार नहीं